जय हिंद दोस्तों, स्वागत करता हूं आपके अपने YouTube चैनल मोबाइल पे स्कूल पे। आज की इस क्लास में हम लोग 20 महत्वपूर्ण प्रश्न पढ़ेंगे कक्षा 10 के लिए, जो आपकी बोर्ड परीक्षा 2024 में आने हैं। और मैं गारंटी से कह सकता हूं, यदि आप लोग इतने पूरे मेरे प्रश्न पढ़ लेते हैं, इसकी 20-20 की 5 क्लासें होंगी, 100 क्वेश्चन करवाऊंगा मैं। कितने करवाऊंगा? 100 क्वेश्चन करवाऊंगा। यदि आप लोग इन 100 क्वेश्चंस को कंप्लीट कर लेते हैं तो मैं 100% कह सकता हूं आपको एक एक क्वेश्चन आपके बोर्ड एग्जाम 2024 में जो 22 फरवरी का पेपर है, सेम क्वेश्चन आपको मिलेंगे। बस आपको करना क्या है, पूरी वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक वॉच करना है, ठीक है ना। मैं पूरा क्वेश्चन करवाऊंगा, पूरा उसका आंसर बताऊंगा आपको। बस आपको क्या करना है, पूरा वीडियो देखना है और इनको अपने दिमाग में बिल्कुल बसा लेना है। बसाने का इन द सेंस ये है कि आप लोग पूरा लिखिए, एक एक क्वेश्चन को रट डालिए। यदि आप लोग पूरे क्वेश्चन रट लेते हैं तो 100% गारंटी से सारे क्वेश्चन आपको वहीं मिल जाएंगे। आइए अब हम लोग अपना पहला क्वेश्चन देखते हैं। हमारा पहला क्वेश्चन क्या है, देखो पहला क्वेश्चन है, भूषण किस युग के कवि हैं? क्या है भाई, भूषण किस युग के कवि हैं? ऑप्शन ए दे के रखा है आदिकाल, और दूसरा ऑप्शन दे के रखा है रीतिकाल, और तीसरा दे के रखा है भक्तिकाल, चौथा दे के रखा है आधुनिक काल। तो भाई भूषण जो है रीतिकाल के कवि हैं। किसके हैं भाई? रीतिकाल के कवि हैं। बात समझ में आ गई, भूषण किस काल के कवि हैं भाई? भूषण रीतिकाल के कवि हैं। ये मोस्ट इंपॉर्टेंट हमेशा पूछा जाता है, ठीक है ना। इसके बाद देखो दूसरा, साकेत महाकाव्य किसकी रचना है? क्या प्रश्न है भाई, साकेत महाकाव्य किसकी रचना है? ऑप्शन पहला दे के रखा है हमको इसमें मैथिली शरण गुप्त, और दूसरा है तुलसीदास, तीसरा है कबीरदास, चौथा है सूरदास। तो साकेत महाकाव्य भाई मैथिली शरण गुप्त की रचना है। किसकी है? मैथिली शरण गुप्त जी की रचना है। इसके बाद देखो तीसरा प्रश्न हमारे पास है भाई, द्विवेदी युग के प्रसिद्ध कवि हैं। क्या है भाई? द्विवेदी युग के प्रसिद्ध कवि हैं। ऑप्शन ए दे के रखा है मैथिली शरण गुप्त, और दूसरा ऑप्शन दे के रखा है जयशंकर प्रसाद, और तीसरा दे के रखा है हरिऔध, और चौथा दे के रखा है हम लोगों को नागार्जुन। तो द्विवेदी युग के प्रसिद्ध कवि हैं भाई हमारे मैथिली शरण गुप्त जी। कौन है भाई? मैथिली शरण गुप्त जी हैं। इसके बाद देखो अगला प्रश्न हमारे पास क्या दिया है, अगला दिया है साकेत किस युग की रचना है? क्या प्रश्न है, साकेत किस युग की रचना है? पहला ऑप्शन है भारतेंदु युग, दूसरा है द्विवेदी युग, तीसरा है प्रगतिवादी युग, और चौथा है छायावादी युग। इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा भाई? द्विवेदी युग हो जाएगा। क्या हो जाएगा? द्विवेदी युग इसका राइट आंसर हो जाएगा। बात क्लियर हो गई यहां तक? ये हमारे चार क्वेश्चन हो गए। इसके बाद अपना पांचवा क्वेश्चन देखते हैं। देखो सेवा सदन उपन्यास के लेखक हैं, ठीक है ना। क्या दे के रखा है भाई? सेवा सदन उपन्यास के लेखक हैं। ऑप्शन पहला दे के रखा है जैनेन्द्र, और दूसरा दे के रखा है यशपाल, तीसरा दे के रखा है प्रेमचंद्र, और चौथा दे के रखा है जयशंकर प्रसाद। तो सेवा सदन उपन्यास के लेखक हैं भाई हमारे प्रेमचंद्र। कौन है भाई? प्रेमचंद्र हैं। इसके बाद देखो अगला क्वेश्चन है हमारे पास, लहरों के राजहंस के लेखक हैं। लहरों के राजहंस के लेखक हैं, बहुत इंपॉर्टेंट है ये। ऑप्शन पहला है हमारे पास इसमें मोहन राकेश, दूसरा है प्रेमघन, तीसरा है गुलाब राय, चौथा है रामधारी सिंह दिनकर। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा भाई हम लोगों का? इसमें हो जाएगा मोहन राकेश। क्या हो जाएगा भाई? लहरों के राजहंस जो है हमारी किसकी है? मोहन राकेश की रचना है। इसके बाद देखो अगला प्रश्न हमको देकर रखा है, गेहूं और गुलाब किसकी रचना है? ये प्रीवियस ईयर में क्वेश्चन पूछा गया था, ठीक है ना भाई। ये जो प्रश्न है प्रीवियस ईयर में पूछा हुआ प्रश्न है। पहला ऑप्शन हमारे पास इसमें है रामविलास शर्मा, और दूसरा ऑप्शन है राम वृक्ष बेनीपुरी, और तीसरा है प्रेमचंद्र, और चौथा है महादेवी वर्मा। तो गेहूं और गुलाब भाई रामविलास शर्मा जी की रचना है। किसकी है? रामविलास शर्मा की रचना है। उसके बाद देखो आठवां हमको देकर रखा है भाई, झूठा सच किस विधा की रचना है? झूठा सच किस विधा की रचना है? ऑप्शन पहला है हमारे पास निबंध विधा की, दूसरा है हमारे पास कहानी, और तीसरा है हमारे पास इसमें क्या देख रखा है भाई, उपन्यास, और चौथा है हमारा इसमें नाटक। तो भाई झूठा सच जो हमारी है किसकी है भाई? उपन्यास विधा की रचना है। किसकी है? उपन्यास विधा की रचना है। बात क्लियर हो गई यहाँ तक? आप लोग पूरा नोट करते चलिएगा, ठीक है ना। यदि वीडियो आप लोग पूरा देखेंगे तो मैं गारंटी से कह रहा हूँ कक्षा 10 हिंदी का पेपर पूरा आपको मेरे इसी वीडियो में ही मिल जाएगा। आप डिस्क्रिप्शन में जाएंगे, इसमें आपको हिंदी की प्लेलिस्ट मिलेगी, जितना इंपॉर्टेंट है मैंने सारा कराया है, कुछ कॉपियों से कराया है, कुछ बोर्ड के माध्यम से कराया है। आप लोग पूरा अगर मन से देखते हैं तो गारंटी आप 90 नंबर से कम आपके नहीं आएंगे आपके एग्जाम में। अब इसके बाद देखते हैं हम लोग अपना अगला प्रश्न। अगला प्रश्न है हमारे पास इसमें, भारत दुर्दशा किस विधा की रचना है? क्या प्रश्न है भाई? भारत दुर्दशा किस विधा की रचना है? पहला है हमारा इसमें जीवनी, और दूसरा है आत्मकथा, तीसरा ऑप्शन है रेखा चित्र, और चौथा है हमारा एकांकी। तो भारत दुर्दशा भाई हमारी एकांकी विधा की रचना है। किसकी है भाई? एकांकी विधा की रचना है। इसके बाद देखो दसवां प्रश्न हमको क्या देके रखा है, दसवां देके रखा है नीड़ का निर्माण फिर किस विधा की रचना है? क्या देके रखा है भाई? नीड़ का निर्माण फिर किस विधा की रचना है? प्रीवियस ईयर का क्वेश्चन है भाई, ठीक है ना। 2023 में पूछा गया है आप लोगों से। देखो इसमें क्या है, पहला ऑप्शन है कहानी, दूसरा है आत्मकथा, तीसरा है रेखा चित्र, और चौथा है नाटक। क्या है भाई चौथा? नाटक है। तो भाई किसकी है नीड़ का निर्माण फिर फिर आत्मकथा की है। किसकी है भाई? आत्मकथा विधा की रचना है। किसकी है? आत्मकथा विधा की है। इसके बाद देखो अगला दे के रखा है हमको मैला आंचल। क्या है प्रश्न भाई? मैला आंचल के रचनाकार हैं। पहला ऑप्शन है मोहन राकेश, दूसरा है फणीश्वर नाथ रेणु, तीसरा है प्रेमचंद्र, चौथा है जयशंकर प्रसाद। क्या है चौथा? जयशंकर प्रसाद है। तो मैला आंचल जो है भाई फणीश्वर नाथ रेणु जी की रचना है। किसकी है भाई? फणीश्वर नाथ रेणु की रचना है। इसके बाद देखो गेहूं और गुलाब किसकी रचना है? क्या प्रश्न है भाई? गेहूं और गुलाब किसकी रचना है? पहला दे के रखा है रामविलास शर्मा, और दूसरा दे के रखा है रामवृक्ष बेनीपुरी, और तीसरा दे के रखा है प्रेमचंद्र, और चौथा है महादेवी वर्मा। तो गेहूं और गुलाब जो है भाई तुम्हारी किसकी है? रामवृक्ष बेनीपुरी की है। किसकी है भाई?
रामवृक्ष बेनीपुरी की रचना है, ठीक है ना। सारा नोट करते जाइएगा, यदि आप लोग नोट कर लेते हैं गारंटी यहीं से मिलेगा आपको, मैं बार बार यही बात कहता हूं। इसके बाद देखो अगला प्रश्न है हमारा इसमें, पंच परमेश्वर कहानी के लेखक हैं। क्या प्रश्न है भाई? पंच परमेश्वर कहानी के लेखक हैं। पहला दे के रखा है रामचंद्र शुक्ल, दूसरा दे के रखा है इसमें प्रेमचंद्र, तीसरा है यशपाल और चौथा है राजेंद्र यादव। तो क्या होगा भाई? पंच परमेश्वर जो आपकी रचना है कहानी, ये किसकी है भाई? प्रेमचंद्र की है। किसकी है भाई? प्रेमचंद्र जी की रचना है। इसके बाद देखो अगला प्रश्न देखते हैं, ध्रुव स्वामिनी के लेखक क्या दे के रखा है भाई? ध्रुव स्वामिनी के लेखक कौन है? तो कौन है भाई? ऑप्शन दिया है हमको हरिकृष्ण प्रेमी, दूसरा ऑप्शन है जयशंकर प्रसाद, तीसरा है विष्णु प्रभाकर, चौथा है मोहन राकेश। तो ध्रुव स्वामिनी जो है भाई जयशंकर प्रसाद की रचना है। किसकी है? जयशंकर प्रसाद जी की रचना है। इसके बाद देखो अगला प्रश्न, ये भी 2023 का प्रश्न है, ठीक है ना, ये प्रश्न भी आप लोगों का 2023 का ही है। इसके बाद देखो कंकाल के लेखक हैं। क्या प्रश्न है? कंकाल के लेखक हैं। ऑप्शन पहला है हमारे पास जयशंकर प्रसाद, दूसरा है प्रेमचंद्र, तीसरा है रामकुमार वर्मा, चौथा है मैथिली शरण गुप्त। तो कंकाल किसकी है भाई? कंकाल है जयशंकर प्रसाद की रचना। किसकी है भाई? जयशंकर प्रसाद की रचना है। इसके बाद देखो अगला प्रश्न हमारे पास रसमीमांसा के लेखक हैं। ये भी 2023 में आपके पूछा गया प्रश्न है, ठीक है ना, 2023 का पूछा हुआ प्रश्न है। रसमीमांसा किसकी है भाई? रामचंद्र शुक्ल की है या गुलाब राय की है, और तीसरा ऑप्शन है जयप्रकाश भारती, और चौथा है इनमें से कोई नहीं। तो रसमीमांसा जो है भाई हमारी, ये है रामचंद्र शुक्ल जी की रचना। किसकी है भाई? रामचंद्र शुक्ल जी की रचना है। बात क्लियर हो गई यहां तक। इसके बाद देखो प्रश्न नंबर सत्रहवां हम लोग देखते हैं। प्रश्न नंबर सत्रहवां शायद रिपीटेड है, लहरों के राजहंस के लेखक का नाम है। क्या देख रखा है भाई? लहरों के राजहंस के लेखक का नाम है। पहला ऑप्शन है हमारे पास मोहन राकेश, दूसरा है प्रेमघन, तीसरा है गुलाब राय, चौथा है रामधारी सिंह दिनकर। तो लहरों के राजहंस हमारी भाई मोहन राकेश की रचना है। किसकी है? मोहन राकेश की रचना है। इसके बाद देखो अठारहवां प्रश्न है हमारे पास, कलम का सिपाही के लेखक हैं। क्या प्रश्न है भाई? कलम का सिपाही के लेखक हैं। अमृत राय पहला ऑप्शन है, दूसरा देकर रखा है गुलाब राय, तीसरा देकर रखा है वैद्यनाथ, और चौथा देकर रखा है इंशा अल्लाह खां। तो कलम का सिपाही भाई हमारी अमृत राय की है। किसकी है? अमृत राय की है। इसके बाद देखो उन्नीसवां प्रश्न, उन्नीसवां प्रश्न हमको इसमें देके रखा है, हंस पत्रिका के संपादक थे। हंस पत्रिका के संपादक थे, हंस पत्रिका के संपादक थे। पहला ऑप्शन है प्रेमचंद्र, दूसरा है जयशंकर प्रसाद, तीसरा है निराला और चौथा है महादेवी वर्मा। तो हंस पत्रिका के संपादक कौन थे भाई? हंस पत्रिका के आपके संपादक थे प्रेमचंद्र। कौन थे भाई? प्रेमचंद्र थे। बात क्लियर हो गई यहां तक। इसके बाद देखो अगला हमको क्वेश्चन क्या है, आकाशदीप के लेखक हैं। क्या देके रखा है भाई?
आकाश दीप के लेखक है। मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न है, ठीक है ना, मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न है आपका। आकाशदीप के लेखक कौन है भाई? पहला ऑप्शन है अमरकांत, दूसरा दे के रखा है रामचंद्र शुक्ल और तीसरा है जयशंकर प्रसाद, चौथा है निराला। तो आकाशदीप के लेखक हैं भाई जयशंकर प्रसाद। कौन है भाई? जयशंकर प्रसाद है। यहां तक बात क्लियर हो गई। इसके बाद देखो आपको ये लास्ट क्वेश्चन आपके होमवर्क के लिए है भाई, इसमें किस लिए है भाई? होमवर्क आपका क्वेश्चन है, इसमें आपको क्वेश्चन ये वाला कर, करना है। मैं बता रहा हूं क्वेश्चन आपको। देखो तार सप्तक, तार सप्तक, इसके चार क्वेश्चन बनते हैं, ठीक है ना। तो आपको इसमें बताना है तार सप्तक के लेखक कौन है। क्या बताना है भाई? तार सप्तक के लेखक कौन है। कल मैं यहीं से आपको करवाना शुरू करूंगा, इसी के आगे से। ये चार प्रश्न है इसके। तार सप्तक के लेखक कौन है, दूसरा है प्रकाशन वर्ष, प्रथम तार तार सप्तक, प्रथम तार सप्तक, ठीक है ना, ठीक है ना। इसके बाद इसमें द्वितीय तार सप्तक, द्वितीय तार सप्तक, बात क्लियर हो गई यहां तक। इसके बाद इसमें तीसरा है तृतीय तार सप्तक, तृतीय तार सप्तक, ठीक है ना। क्या है भाई? तृतीय तार सप्तक। ये इससे चार प्रश्न बनते हैं। कितने बनते हैं भाई? इससे हम लोगों के चार प्रश्न बनते हैं और गारंटी है इस चार से आपको एक प्रश्न मिल जाएगा। कोई ना कोई आपसे प्रकाशन वर्ष पूछेगा या तार सप्तक के लेखक कौन है, कुछ ना कुछ में पूछ सकता है। तो आप लोगों को तार सप्तक के लेखक का जो है आपको क्या करना है भाई? कमेंट करना है। क्या करना है? कमेंट करना है, ठीक है। इसका आंसर आपको इसमें कमेंट सेक्शन में डालना है कि तार सप्तक के लेखक कौन है। बहुत इंपॉर्टेंट है, अच्छे से पढ़ना, पूरा तैयार करना है, ठीक है ना। तो आप लोग इसको पूरी क्लास यदि आप यहां तक आए हैं पूरा एक एक नोट डाउन करिएगा, मैं गारंटी से कह रहा हूं यदि मेरे से आप जुड़ेंगे तो आपको एक ditto same to same question आपको आपके बोर्ड एग्जाम में मिलेगा, इस बात की मैं गारंटी देता हूं। इसलिए आप पूरा तैयार करिए। मिलेंगे हम लोग अपने अगले वीडियो में जिसमें हम लोग इसके आगे का पढ़ेंगे, ठीक है। इसके आगे का जो इंपॉर्टेंट होगा बीस के बाद जो भी आएगी उसको हम लोग पढ़ेंगे। तो आप लोग इसको पूरा नोट डाउन करिए। मिलेंगे अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।